आज आपको बताता हूँ मैं एकदम अलग तरीके का tandoori chicken, बहुत ही अलग तरीके का है ये। मतलब नॉर्मल जो tandoori chicken होता है उससे काफ़ी हटके है। टेस्ट बहुत अमेजिंग आता है। देखने से आपको लग रहा हो एकदम रेस्टोरेंट में बैठ के आप लोग खा रहे हो, इतना जूसी आपका चिकन बनेगा, आप लोगों को मज़ा आ जाएगा ये खा के, मुँह में पानी आ गया। <laughs> एक किलो मैंने यहाँ पे चिकन लिया हुआ है, बड़े बड़े पीसेस है tandoor के हिसाब से, और कट्स लगा लिया है मैंने बीच बीच में, इस प्रकार से डीप कट्स लगाए हैं थोड़े। अब इसके लिए हमको क्या क्या चीज़ें चाहिए वो देख लेते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हमने एक पेस्ट बना के तैयार करना है। तो एक मुट्ठी हरा धनिया हमने लिया हुआ है, तीन चार हरी मिर्चें ली है, आप अपने तीखेपन के हिसाब से ले लीजिएगा। एक बड़ा अदरक का टुकड़ा है और पंद्रह बीस लहसुन की कलियाँ। इन सब का हमने एक पेस्ट बना लेना है मिक्सी जार में, ठीक है। हमको चाहिए होगा यहाँ पे दही एक चौथाई कप के जैसा, और एक मीडियम साइज़ की प्याज मैंने फ्राई करके ली थी, इसका भी पेस्ट बना के हमने इस्तेमाल करना है, ठीक है। तो ये थोड़ा अलग है, मतलब ये प्याज तला हुआ ना, इसमें अच्छा फ्लेवर देता है। नींबू का रस एक बड़ा चम्मच, अब काला नमक सफ़ेद नमक स्वाद के हिसाब से मैंने लिया हुआ है। हल्दी का पाउडर चाहिए होगा हमें आधा छोटा चम्मच के जैसा। गरम मसाला घर का है इसलिए मैंने आधा छोटा चम्मच लिया है। एक चम्मच धनिया का पाउडर, आधा चम्मच कुटा हुआ बना ज़ीरा, एक बड़ा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्चों का पाउडर। मैंने तीखी वाली हरी मिर्ची ली है तो कश्मीरी लाल मिर्ची बस कलर के लिए। चाट मसाला एक चम्मच, और भी मैंने थोड़ा सा रेड फूड कलर ले लिया, ऑप्शनल है लेकिन डाले तो अच्छा बनता है। और एक चम्मच काली मिर्च का पाउडर, बस इतनी चीज़ें चाहिए, ज़्यादा नहीं। तो एक किलो चिकन के मैंने लगभग आठ से नौ पीसेस किए हैं, बड़े बड़े अच्छे। इसमें हमने वो पेस्ट डाल देना है जो मैंने आपको पहले बता दिया था ना, वो साथ ही साथ पिसा हुआ प्याज वो भी पेस्ट डाल दिया, दही डाल दिया, और इसी के साथ साथ हमने इसमें नींबू डाल देना है। नींबू का रस गलावट के लिए अच्छा होता है। नींबू का रस नहीं है तो विनेगर डाल सकते हो, या तो फिर कच्चे पपीते का पेस्ट हो तो क्या ही बात है, उससे तो एकदम मुलायम बटर के जैसा आपका चिकन बनेगा। और सारे सूखे मसाले डाल के अभी हमने इसको कम से कम एक घंटा आप लोग इसको मैरिनेशन के लिए रखिएगा। मैं इसको ओवरनाइट छोड़ दूँगा फ्रिज में रख के, ठीक है। यहाँ पे हमने क्या किया है, जब मैरिनेशन हो गई तो एक्स्ट्रा का मसाला हटा देना है आपने, नहीं तो फिर वो चिपकेगा बहुत। पैन में तीन चार चम्मच तेल ले लिया और उसके बाद हमने इसमें हमारा चिकन डाल देना है। और अगर दही का मसाला वगैरह बचा है ना तो वो हटा दीजिएगा, उसको आप लोग किसी भी ग्रेवी में डाल सकते हो, उसको ही तेल में भून के इस चिकन के साथ ग्रेवी एज ग्रेवी आप लोग उसको सर्व कर सकते हो। फिलहाल चिकन को हमने शुरुआत के पाँच मिनट हाई फ्लेम पे पकाना है, जिससे क्या होता है चिकन जूसी बनता है। ये बहुत सीक्रेट है, आप लोग ट्राई कीजिएगा। और तुरंत इसको ढकिएगा मत, चिकन का पानी हमको तुरंत नहीं छोड़ना है, चिकन के अंदर ही हमको इसका पानी रखना है। तो शुरू के पाँच मिनट हमने इसको हाई फ्लेम पे पका लिया, उसके बाद ढक के हमने फ्लेम मीडियम करके अभी इसको अच्छे से पंद्रह बीस मिनट पका लेना है। और चिकन हमने ज़्यादा मैरिनेट किया था तो ये झटपट पक जाएगा। तो देखिए चिकन ने अपना पानी भी छोड़ दिया है। अब फिर से हमने क्या करना है, पंद्रह बीस मिनट इसको अच्छे से उलट पलट करते हुए पकाइएगा, ठीक है। जलना नहीं चाहिए चिकन हमारा।
और उसके बाद हाई फ्लेम पे फिर हमने इसमें ना स्पॉट्स आते हुए इसको पकाना है। अच्छे स्पॉट्स आने चाहिए। जब चिकन पक जाएगा तो बस स्पॉट आ जाए, उतना आपने इसको पकाना है। और उसके बाद आपने इसको सीधे के सीधा गैस के ऊपर रख के इस प्रकार से भून लेना है। आप लोग चाहे तो ये स्टेप कम्प्लीटली oven में भी कर सकते हो, लेकिन हम बिना oven बिना tandoor के बता रहे हैं ना आप सबको, तो इसलिए हमने डायरेक्टली गैस पे रख के इस प्रकार से सेक लिया है। बस तीस चालीस सेकंड एक साइड से लगता है सेकने में और इस प्रकार से स्पॉट्स आ गए। अब बहुत इंपॉर्टेंट कोयले का धुआँ देना है। इससे आपका टिक्का या tandoor जो है वो एकदम रेस्टोरेंट के जैसा, इनफैक्ट मैं तो कहूँगा रेस्टोरेंट से भी ज़्यादा बढ़िया बनता है। बस एक बार ट्राई करना आप लोग। धुरी देके हो गई, एक दो मिनट ढक के रख दिया था और आपका एकदम अमेजिंग सा अलग सा थोड़ा सा अलग टाइप का tandoori chicken बन के तैयार हो गया। मुंह में पानी आ रहा है, बहुत टेस्टी बनता है ये। और ये देखिए हमारा चिकन कितना गजब का बना हुआ है। सर्व कीजिएगा हरी चटनी के साथ, तंदूरी प्याज भी सर्व कर सकते हो। मैंने नॉर्मल प्याज इस प्रकार से उसके लच्छे काट के ले लिए हैं गोल गोल से। और बस हमारा tandoori chicken बन के तैयार है। ज़रूर ट्राई करना। कैसी लगी आज की रेसिपी कमेंट सेक्शन में बताना। और चिकन कितना जूसी आपको देख के ही पता लग रहा है। तो बस ये रेसिपी आप लोग ज़रूर ट्राई करना, कमेंट सेक्शन में बताना आज को आज की रेसिपी कैसी लगी। और भी कौन सी कौन सी रेसिपीज़ देखनी है कमेंट्स करके बताओ। फिर मिलेंगे ऐसी एक रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।